तो दिर श्टूर्स आज हम लेकर आये हैं आपर फिजिक्स के NCRT का जो है 11.6 का एक्जाम्पल लेकर आये हैं जो की डूए लेटर अफ रेडियेशन एड मैटर का सवाल है आपर सवाल जो है बहुती अच्छा सवाल है और सिंपल भी है यहाँ पर सवाल का था क्या हूँ सुन तो अगर एलक्ट्रों हमारा वी वी बेलक्टाइब कर रहा है तो बोल रहा nutritional की भी भेलक्टर की वेलक्टों का थी сторону की भी वेलक्टी है तो जो है जो लिए प्रट्रॉट का ये जो पमारे पास में है एलक्टरॉन का डिब्लगली वेवलेंट तो इन दोनों का जो रेशियो है वो रेशियो आपको गीबन है वो रेशियो दिया हुआ 1.813 इंडू 10 to the power minus 4 ये ratio दिया हुआ है ठीक है अब करता है calculate the particles mass particle इस particle का mass पता करो कि इसका mass क्या है यानि कि इसी particle का mass क्या है और ये particle कौन सा है इसको भी identify करो mass निकल जाएगा तो उस mass से अगर कोई जान पहचान का निकलेगा रिष्टेदार तो पता कर लेए कि वो कौन सा रिष्टेदार है तो यहाँ पर चलिए हम लोग सवाल देखते हैं अच्छे से तो deep broadly wavelength का चर्चा आया है तो यहाँ पर हमारे पास hint दिया हुआ है तो कहीं कि सवाल का राज भी सीम चुपा होगा और deep broadly wavelength में अगर mass वाला term यहाँ पर है तो और मज़ा आ जाएगा कैसे आएगा तो क्योंकि हम लोग जानते हैं कि deep broadly wavelength जो होता है वो lambda is equal to h by p होता है जहाँ p momentum है और यही lambda is equal to क्या हो जाता है h बटर p के जग़ाँ पर क्या लिए देंगे हम लोग तो पालिटिकल के लिए h तो constant है planks constant है तो पालिटिकल के लिए अगर बात करें हम लोग तो यहाँ देखिए mass जो है वो mass माल लिए यहाँ पर MP लिए देते हैं याँ mass of that particle ठीक है और यहाँ पर v velocity जो है हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं कि assume कर लिए सवाल में पहले से ही कि let the velocity of electron is b and the velocity of particle is 3b यह माल लिए है ठीक ना तो अगर electron की velocity को आप भी लिखते हो तो particle क्या वेलिटिकल को आप लोग क्या लिए दो 3b पहले ही कर दो तो माल लिए यहाँ पर हम हम पहले velocity of particle कर गी h बट्ट है mass of particle यह पारिटिकल के लिए बात हुए दिब्लोग लिए बात हुए दिब्लोग लिए लेक्ट्रोन की बात करें यह क्या हो जाएगा h divided by mass of electron जो हमें पता है कितना होता है mass of electron तो यह होता है 9.1 into 10 to the power minus 31 kilogram यह होता है h का मान तो आप सब को पता है वो तो कटे ही जागा h तो बाद में खत्रम ही हो जागा तो h का cancer ही नहीं लो और यहाँ पर क्या हो गया velocity of electron तो मान लेते हैं कि velocity of electron जो है हमारे पास यह let कर लेते हैं मान लेते हैं कि यह हमारा x है तो therefore velocity of particle क्या हो जाएगा सवाल से यहाँ पता चल रहा है कि अगर electron की velocity को x मनते हैं तो particle की velocity 3x होगी 3x होगी क्योंकि particle electron से 3 गुले रखतार से दौन रहा है अब चलिए हम लोग according to question की बात करते हैं according to question की बात करते हैं हमारे पास यहाँ पर lambda p और lambda electron ये खुझी हम पर lambda, electron का यहाँ पर रेश्यो दिया हुआ है याने की बाट कर दी ब्रॉगली वेवलेंग्त और एलक्रोन का दी ब्रॉगली वेवलेंग्त का रेश्यो दिया हुआ वो रेश्यो इतना दिया हुए यह वैले पुदिया हुआ लेकिन हम पहले इसको सॉल पर लेट आपके जब पर क्या लेक सकते हो ऐच बटत है मास आप पालिटिकल इन्टू वेलसिटी ओपालिटिकल तो वेलसिटी ओपालिटिकल कितना माने थिरी एक्स माने ठीक है बटर ये बरकाट का बटे देडिया पर में फ्रेक्शन हो गिया यहाँ पर डी ब्लॉगली वेवलेंग्ट फॉर एलक्ट्रोन क्या देगा एच वेलसिटी ओफ इलक्ट्रोन वेलसिटीओ फिलग्ट्रोन को क्या Мाल लिए हम लोगए आपड एक्स बाल लिए ठीक है देखो जरासा ये एक्स से ये एक्स कंसील हो गया ठीक है तर्जिल कर दिये कोई दिकत नी है ये एच से भी ये एची कैसी लोन पिचा है यहापर उन ब यह बराबर यहां पर रिजल्ट हम लोग को आया हुआ है कितना 1 बटै 3 into mass of particles अगुणा उपर में क्या सलागा mass of electron 2 यह mass of electron कर दीए mass of electron कर दिया हो गया है तक 3 तो हमारा बच गया है ठीक नव? अब देखिया है पर इसी चीज़ का यही रेशियो का जो वैल्यू है यह हमें दिया हुआ है गीवन है 1.813 into 10 to the power minus 4 दिया हुआ है प्याड़े बच्चों यही से सवाल सौल होगा क्यों कि इलक्त्रों का तो मास पता है अम लोगों को तो यहां पर क्या करना है अम लोगों को इस मास और पालिटिकल को उस साइड जाना है और इसको इधर लेकाना है तो मास और पालिटिकल तो फ्री हुग गया अब क्या होगा यह हमास और प्रॉट कर लेका लेका है 9.1 into 10 to the power minus 31 kg हो जाएगा बट्टै क्या हो जाएगा 3 कर देंगे यहापर इन तु आई यह मास आपालिटिकल दूहा बेस दी है बहार ब तो यह बाद में kg में ही आएगा तो kg मुष को रिजली टर्व लाइं के जब यहाप रिजल टाएं डिवाइट कर देंगा लो 9.1 या फिटारिट्य लोग अभ्लोग बटिप्लाइब कर देंगा खरना क्या है यहापर तो यहापर जो है सिंपल सी बात इसको डिवाइट कर करना ऐसे 9.21 बटर इसको मुल्टिप्लाइब कर दिए कितना हो जागा है आपर 339 3138 3024 और 3 एंड टू कितना हो जागा फाइब हो जाएगा तीम डेसिमल के बाद यहां पर टीन आंके बाद दिए इन टू टैन तु दी पावर देखो के माइनस 31 अ प्लस चार हो जाएगा तो माइनस 27 यह केजी हो गया देख लू यह उपर में नौ के लगवग में है नीचे पाच के लगवग में तो वाट पर सब्सक्राइब तो यह लगवग विजल ड़ता है तो यह लगवग विज प्रोटन का मस को सकता है या यह लगवग वास एक एव्यू के बराबर होता है जो की प्रोटन यह लगवग का मस हो सकता है तो यह पारिटिक्ल भी बी वद्टन हो सकता है या किया हो सकता है नेट पर्व भी वो सकता है तो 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 यह लिखेंगे इस पालिटिकल इस पालिटिकल और यही हमारा सवाल था और इसका प्यारा सी यह पर सॉलेशन हमने आपको करके दिखाया आई होप आपको समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक जरूर करोगे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके ही जाओगे और बताना कमेंट में कि फिजिक्स के वीडियो आपको कैसे लगते हैं क्या मुझे आगे फिजिस के और सारी नुमेरिकल्स बनाने चाहिए आप कमेंट में अपना सुझाव जरूर देंगे मिलते अगले वीडियो तक लिए मिश्टर प्लक एंड टेक केर